हाल ही में संपन्न हुए पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव को लेकर चार राज्यों की मतगणना रविवार तीन दिसंबर को संपन्न हुई, जिसमें मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के परिणाम भाजपा के पक्ष में आए हैं। वहीं तेलंगाना में कांग्रेस सरकार बनाने जा रही है।
हाल ही में संपन्न चार राज्यों के विधानसभा चुनाव को लेकर मतगणना आखिरकार रविवार तीन दिसंबर को संपन्न हुई। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के परिणाम भाजपा के पक्ष में जहाँ आए हैं तो वहीं तेलंगाना में कांग्रेस सरकार बनने जा रही है। बता दें, देश के चार राज्यों में हुई विधानसभा चुनाव की मतगणना तीन दिसंबर रविवार को संपन्न हुई, जिनमें से तीन राज्यों में भाजपा सरकार बनाने जा रही है। वहीं एकमात्र राज्य तेलंगाना में कांग्रेस बढ़त बनाते हुए अपनी सरकार बनाने की ओर है। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में अप्रत्याशित नतीजे सामने आए हैं। विशेषकर यदि छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहाँ भाजपा को स्पष्ट बहुमत मिला है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का अब की बार पचहत्तर पार का नारा जमीन पर आ गिरा है। छत्तीसगढ़ विधानसभा के चुनाव में प्रदेश के कुछ कैबिनेट मंत्रियों को बड़ी हार का सामना करना पड़ा है। वहीं भाजपा ने जिन प्रत्याशियों पर भरोसा जताया था, वे भाजपा हाईकमान के भरोसे पर पूरी तरह से खरा भी उतरे हैं। छत्तीसगढ़ में हर हर मोदी, घर घर मोदी का नारा सफल होते दिखाई पड़ रहा है। वहीं मध्य प्रदेश, राजस्थान में भी मोदी मंत्र ने भरपूर काम किया। मतदाताओं ने एक तरफ वोट करते हुए भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में मतदान किया, तो यही वजह है कि मध्य प्रदेश और राजस्थान में भाजपा सरकार बना रही है। मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में भाजपा प्रत्याशियों की जीत को लेकर केंद्रीय नेतृत्व में पूरा जोर लगा दिया था। दोनों ही राष्ट्रीय पार्टियों के नेतृत्व में मतदाताओं को अपने पक्ष में करने को लेकर घोषणाओं की झड़ियां सी लगी हुई थी, जिसमें भाजपा ने बाजी मारी है और तीन राज्यों में अब भाजपा सरकार बनाने जा रही है। मध्य प्रदेश की यदि हम बात करें तो यहाँ महिला मतदाताओं ने भाजपा के पक्ष में एक तरफा मतदान किया है। वहीं राजस्थान में कांग्रेस का केंद्रीय नेतृत्व अशोक गहलोत की दोबारा सरकार बनने को लेकर निश्चिंत दिखाई पड़ता था, लेकिन हुआ इसके बिल्कुल ही उल्टा। अशोक गहलोत का जादू जनता के बीच चल नहीं पाया और गहलोत सरकार मतदाताओं की इच्छाओं पर खरी नहीं उतर सकी, जिसकी वजह से उसे चारों खाने चित्त होकर गिरना पड़ा। मध्य प्रदेश में चुनाव जीतने को लेकर शिवराज सिंह चौहान ने अपने पूरे मंत्रिमंडल के साथ ताकत झोंक डाली थी। अपने विधानसभा क्षेत्र के अलावा वे प्रदेश की सभी विधानसभा क्षेत्र में लगातार दौरे और सभाएँ कर लोगों से रूबरू भी हो रहे थे। साथ ही प्रदेश सरकार द्वारा किए जा रहे कार्यों की जानकारियाँ और सरकार बनने के उपरांत किए जाने वाले कार्यों की जानकारियाँ भी मतदाताओं तक पहुंचाते हुए नजर आ रहे थे। ऐसा ही कुछ छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी किया। भूपेश बघेल पाटन विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी रहे थे। अपने विधानसभा क्षेत्र में भूपेश बघेल ने कम टाइम देते हुए छत्तीसगढ़ की सभी विधानसभा क्षेत्र में मतदाताओं से सघन जनसंपर्क किया था। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल दोबारा कांग्रेस सरकार बनाए जाने को लेकर पूरी तरह से आश्वस्त नजर आ रहे थे, लेकिन वहीं छत्तीसगढ़ प्रदेश कांग्रेस प्रभारी कुमारी शैलजा ने भी भूपेश है तो भरोसा है वाली बातें पत्रकारों से लगातार करते नजर आ रही थी।
पत्रकारों से बातचीत में कुमारी शैलजा द्वारा हर बार भूपेश सरकार द्वारा जनता से जुड़े किए गए कार्यों को बताया जा रहा था, लेकिन भूपेश है तो भरोसा है वाली कहावत chattisgarh प्रदेश में चल ही नहीं सकी।